नमस्कार दोस्तों गोरोपान डिविलोक्स में आपका फिर से स्वागत है सुभाई हो गई है मंदर आ चुके हैं अब देख सकते हमारे मित्र बैठे हुए बातचीश कर रहे हैं पीछे हमारे काना जी और चाचा जीवनियत चैनल को सिस्क्राइब और सेर करें और लाइक करें अब हम अपने दोस्तों से आपको मिलवाते हैं और काना जी है दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी जानकारी देना चायते हैं अगर आपके परवार में या आप बीमार हैं और डॉक्टर के पास नहीं जा सकते हैं तो हम आपको एक ऐसी वेपसाइट के बारे में बताना चाहते हैं, एक भारस सरकार की ऐसी यूजना के बारे में बताना चाहते हैं, कि आप घर बैठे डॉक्टर से इलाज पा सकते हैं, जिसका नाम है इसंजीवनी, दोस्तों आप अपने मोबाइल अथवा लेप्टॉप या डेश्टॉप से आप एक वेपसाइट खोले इसंजीवनी और आप घर बैठे बिना किसी फीस के बिलकुल निसुलक है, आप गवर्मेंट डॉक्टर से उसका अपना और अपने किसी मित्र का अथवा किसी परवार का के सदस्त का इलाज करा सकते हैं, यह OPD प्राता नो बज के दन अथवा किसी फेस्टिबल की छुटती के दन यह OPD नहीं चलती है, लेकिन बर्किंग दे के दन सुबह नो बज़े से साइम चार बज़े तक यह ओनलाइन इसंजीवनी OPD चलती है, आप बिलकुल मेरे साथ बनी रहें, कैसे हम अपने घर बैठे किसी परवार की सदस् सबसे पहले आपको अपने मोबाइल अथवा लेप्टोप पर एक ब्राउजर खोलना है, उस ब्राउजर में आपको गूगल खोलना है और इसंजीवनी OPD जो सामने दिया गया है वो टाइप करके इंटरप्रेस करना है, जैसी ही आप इंटरप्रेस करेंगे, आपके सामने पर इसंजीवनी OPD जैसी ही आप इक लिंक पर क्लिक करेंगे, आपको नई स्क्रीन सामने दिखाए देगी, जिसमें आपको किनारे साइट पर तीन हरी कलर की बटन दिखेंगे, पहला बटन रहेगा पेसेंट रिजिस्ट्रिसन, सेकेंड रहेगा पेसेंट लॉगन, ठर्र रहे का डॉक्चर लोगन आपको पहले बटन पेसेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना यूँकि आपको पहले अपना रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है इसलिए आप सबसे प्रसम बटन है जो पेसेंट रजिस्ट्रेशन नंबर उस पर क्लिक करें और जैसे याप मौईल नमबर मंगा जाएगा उसके बगल में send otp का हरा कलर का बटन रहेगा आपको send जो मौईल नमबर मंगा जा रहा है आपको वहाँ पर अपना mobile डालना है दोस्तोड यह बात ध्यान रखें अब वही mobile नमबर डालें जो आपके नजदीप होगा आपको send OTP पर क्लिक करना है जैसे ही आप send OTP पर क्लिक करेंगे आपको एक नया text box नीची दिखाई देगा जिसमें enter OTP लिखा होगा आपकी मोबाइल में एक message आएगा OTP कुछ अंकों का रहता है उसको आपको enter OTP test box जहां पर लिखा है वहाँ पर डालना है यह कुछ अंकों का password टाइप का होता है जो आपके मोबाइल पर आता है मैंने अपना OTP डाल दिया है और बगल में OK बटन पर क्लिक कर दिया मैं देखता हूँ एक नया phone आया है जिस पर मुझको अपनी detail वरनी है क्योंकि मैं पहले भी call कर चुका हूँ तो मेरा जो registration वो पहली से शिप रहता है तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपने सबसे पहली नाम लखना है उसके बाद अपना जेंडर लखना है मैलिया की मिल उसके बाद आपको अपना district लखना है अपना बूबाईल नमबर आपका ओल्रेड भी पहले से रहेगा कुछवयल में आपको अपनी एज लखनी है , इस टेट लखना है और दिक क की अपना अर्च वहाँ मैं बनलग ब district डाला है, district पकलिक करते हैं तो एक drop list आती है, उसमें सभी अपने state के district रहे थी हैं, जिसको मैंने अपना district select किया है, district select करने के पश्चाथ city का option आता है, वहाँ पर मैं अपनी city को select करता हूं, उसके पश्ाथ मेरा address आता है, मैं अपना address लगता हूं, उसके बाद pin code आता है मैं अपना pin code लगता हूँ दोस्तो मैंने अपनी जानकारी थोड़ा hidden रखी है इसके लिए मैं आपका छमा प्रादी हूँ उसके बाद मैं देखता हूँ कि general opd आता है उस पर आपको general opd पर click करना है उसके बाद आपको एक message आता है मध्यप्रदेश ईसंजीबनी opd पर click करना है इसके पस्चाथ आपको choose file का button मिलेगा मैंने आपको पहले भी बताया था अगर आपने किसी doctor को पहले दिखाया है तो उन doctor की पर्चे की photo आप इसमें upload कर सकते हैं और बहतर एलाज पाने के लिए अगर आपने कोई lab report हो उसको upload कर सकते हैं अगर आपके शरीर का कोई part damage हो खुझली होती हो घाओ हो या किसी भी प्रकार की समस्या हो उससे पाड की photo खीच कर आप यहाँ पर upload कर सकते हैं इक बार में तीन file आप इसमें upload कर सकते हैं इसके मैंने भी मेरे सरीर में हाथ में खुझली होती थी जिसको photo मैंने खीच कर अल्रेडी जेश्टॉप पर रख ली है मैंने उसको upload किया है सामने वो file दिख भी गई है आपको red color से इस पकार आप तीन file है upload कर सकते हैं आप जनरेक token पर click करने पर आपके mobile नमबर पर एक message पहुंचेगा जिसमें आपका token नमबर रहेगा यसा आपके इस message में दिखाई भी दिया गया है उस पर okay पर click करने पर आपको सामने एक screen दिखाएगी आपके सामने screen पर mobile नमबर डालें पर नीचे token नमबर डालें और login पर click करें click करने के पर चाप आपको सामने जो screen दिखाएगी एक side पर waiting room रहेगा एक side पर doctor status रहेगा आप देखें आपके बेटिंग रोग में अल्रेडी दो लोग थे आपके जैसे बेटिंग के लिए होगी आपके एक ring बजने लगए आपके पास एक minute का समा रहेगा आप जैसे पर call नम पर click करेंगे तो आप डारेक्ट डॉक्टर से जुड़ जाएगे आप यहाँ पर डॉ जुड़ चुका हूँ और धीरे धीरे मैं सामने आ चुका हूँ मेरा लब जो मेरी picture है सामने आ चुकी है और सामने डॉक्टर जो वीडियो call के थरो मिस से जुड़ चुके हैं वो भी आ चुके हैं वेल दोस्तों नीचे text box के थरो चैट भी कर सकता हूं डॉक्टर से अगर म प्रगार की voice की problem जाती है तो आप चैट के थरो भी डॉक्टर को अपनी problem बता सकते हैं और उसका solution प्राप्ट कर सकते हैं जैसी मैंने डॉक्टर को बताया ही है कि सर मेरे मेरे हाथ में जो problem की image already मैंने send कर दी है तो डॉक्टर भी बोलती है मैंने वह image देख ली है क्योंकि द तो वही आप तुसमाई दे रहा है तो इस पकार आप दोस्तों सामने doctor देख रहे हैं side पर नीचे just मैं देख रहा हूं उसके नीचे headphone के थरो एक दूसरे से talking चल रही है मैं अपनी problem बता रहा हूं doctor सुन रहे हैं उस problem सुन रहे हैं मैंने जो image भेजी है वो image देख रहे हैं उ अगर दोस्तों आपको कोई समस्या जाती है आपकी आवाज doctor तक नहीं पहुच पाती है या doctor की आवाज आपको नहीं आती है तो आप नीचे दिये चाही किनारे जो image वीडियो देख रही है उसके just नीचे जो text box लिखे हैं उसमें आप chatting के थरो भी अपनी problem बता सकते हैं doctor होते हैं अगर सरीर का कोई पांट भी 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 होते हैं पुराना description भी चुके होते हैं doctor को तो उससे आधार पर doctor आपकी problem सुनता है आपको solution संदान करता है इस परकार आप बहुत अच्छा जो ई-संजीबनी भारस सरकार के द्वारा जो दिया गया है इसके थोरो आप अपना खर बैठे निस्वर के कोई सुल्क नहीं है इलाज प्राप्त कर सकते हैं जिसका समय भी नर्स भारत किया गया है सुबहे नौ बज़े से दो फिर एक बज़े तक यह ई-संजीबनी OPD रहती है दोस्तों एक नई बात आपको मैं बताने जा रहा हूं आप स्क्रीन में जो doctor status दीआ गया है इसमें एक बटन दिया गया है जो doctor status दिखाई दे रहा है उसमें जो link कर रहा हूं मैं आ रहा हूं और जा रहा हूं वो आप है या मैं हूं या me यह भी आप पूरी जानकारी ले सकते हैं, क्या है मेरी क्वारा की हो चूकिया है, जैसे ही मेरा काल होता है मेरे सामने एक स्क्रीन सामने है, जिस इस में डॉक्टर ने मुझे को टीन टैबलेट भी लिखती है मेरे प्रॉब्लम बतायों सार और मैं इसको बजार से ले भी सकता हूँ नीचे दिखता हूँ ने डॉक्टर सर के साइन भी सिगनेचर भी है और सर ने नीचे साइट में आप मुतको एडवाइस दी है सबसे नीचे डाइउनलोड का ओप्सन भी है इस बटन पर अगर मैं क्लि नीचे डाउनलोड हो जाता है डाउनलोड होने के पस चाथ अगर मेरे पास लैप्टॉप में प्रिंटर लगा हुआ है तो मैं डाउनलोड पर क्लिक करके साइड में जो लाश्ट में प्रिंट का ओप्सन है उस पर क्लिक कर सकता हूँ क्लिक करने के पस चाथ मैं प्रिंट option पर किलिक करके इस परजे का प्रेंट भी निकाल सकता हूं प्रेंट निकाल कर मैं वजाओ से मैं डिसले सकता हूं दोस्तों हम hospital आये वह अपना काम किया और अपना काम complete करके अब घर की ओर बढ़ रहे हैं आप देख सकते हैं मेरे पीछे की ओर मेरा hospital जहां हम काम करते हैं जला hospital छदरपुर है आप हमारे पीछे देख सकते हैं यहां का garden कितना beautiful कितना सुन्दर लग रहा है कितने अच्छे सफेद कलर के फूल और क्या अच्छे अच्छे पेड क्यारियां हैं मैं तो हमेशा प्रतीदन आता हूं यहां पर बैठता हूं और अच्छी लंबी-लंबी सांस लेता हूं दोस्तों अब हम चलते हैं अपने घर की ओर देखो हमारे घर में हुई है हर्चत की पुजा हमारे माता जी ने चाहिए हर्चत की पुजा अगर आपने इस चैनल के सब्सक्राइब बटन पर किलिक नहीं किया है तो नीचे दिये गए लाल बटन सब्सक्राइब पर किलिक करना ना भूलें इसी आसा के साथ आप सभी को साधर बंदे मातरम